पौश पूर्णिमा के साथ ही संगम की रेती पर चल रहे माग मेले की शुरुआत आज से हो गई। लोगों का कलपवास शुरू हो गया जो 24 फरवरी को मागी पूर्णिमा तक चलेगा। वही कुछ ऐसे श्रद्धालू है जिनका आगमन मकर संक्रांती पर होता है। आज गुरुवार को पौश पूर्णिमा परव पर भीशन ठंड के बावजूत पुने लाब अर्जित करने के लिए श्रद्धालू की भीड आने का सिलसिला जारी है। संगम की रेती पर स्नान के साथ ही जगह जगह चाय नाश्ता एवं भंडारा शुरू हो गया। जहां लोग स्नान के बाद प्रसाद भी ग्रहन कर रहे हैं। बता दे कि इसके बाद 9 फरवरी को मौनी अमावस्या और 14 फरवरी को बसंत पंचमी तथा 24 फरवरी को मागी पूर्णिमा और 8 मार्च को महाशिवरात्री का स्नान होगा। इस बार मेलाक शेतर 786 हेक्टेय में बसाया गया है, जिसे 3 जोन में बाटा गया है, 7 सकिल और 14 फानों के साथ 41 चौकियां स्थापित की गई है, सुरक्षा के कड़े प्रबंधन किये गए हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात के निर्देश अनुसार यह माग मेला आगामी महाकुंद मेले का ट्रायल होगा माग मेले छेत्र में सुगम आवा गमन देने के उद्देश से, चाहे वो अध्या से सादू संत आ रहे हो या अन तीर्थ्यात्री यहां पर आ रहे हो संगम राज में, तो उसको सुगम आवा गमन देने के लिए हम लोगों ने माग मेले छेत्र में पार्किंग के विवस्ता संगम घाट पर और सभी अनिसरान घाटों पर सुनिशित किया गया है। सिसी टीवी कैमरों के माध्यम से भी लगातार हम लोग नज़र रख रहे हैं और आवश्यक्त तरून का प्रयोग भी कर रहे हैं। एक मोटे अनुमान के तौर पर दो लाग से अधिक शद्दालू संगम घाट पर और अनिसरान घाटों पर आकर इसरान कर चुके हैं।